Hello friends, cooking with Urmi channel में आप सबका स्वागत है और आज मैं लेके आई हूँ नारियल और गुड़ की सॉफ्ट और टेस्टी बर्फ़ी। बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो नारियल और गुड़ की बर्फ़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई में हम एक चम्मच घी डालेंगे और गैस की फ्लेम ऑन करके हम इसे मेल्ट होने के लिए यानी पिघलने होने के लिए रख देंगे। जब कि हमारी अच्छी तरीके से पिघल जाएगी, तब हम इसमें दो कप नारियल का बुरादा डालेंगे। आप चाहे तो ताज़े नारियल का भी यूज़ कर सकते हैं। नारियल का बुरादा डालने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। इससे क्या होगा, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़कर आता है और इसे हम थोड़ी सी सॉफ्ट भी कर लेंगे। तो देख सकते हैं तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से मैंने भून लिया है और ये थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाता है। तो बस अब हम इसमें क्या करेंगे, दो कप गुड़ डालेंगे, यानी दो कप नारियल का बुरादा है, यानी दो कप नारियल है तो दो कप हम गुड़ डालेंगे। आप चाहे तो कम भी कर सकते हैं, अगर आपको मीठा कम पसंद है तो आप कम डालें। और गुड़ डालने के बाद अच्छी तरीके से हम दोनों को मिक्स कर लेंगे। बहुत ही इजी तरीके से बनाना बताऊंगी और खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और ज़्यादा सामग्री भी नहीं लगती है। बस दो से तीन चीज़ों से मैं बनाकर तैयार करूँगी और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और खाने में टेस्टी तो लगती ही है। तो बस इस तरीके से हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें दो बड़ा चम्मच के करीब या पाँच से छः मीडियम साइज़ के चम्मच से दूध डालें, पाँच से छः चम्मच और बड़ा चम्मच से दो से तीन चम्मच। तो बस दूध डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, एक अच्छा सा बाइंडिंग आ जाएगी इसमें। तो देख सकते हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है और नारियल जो सूखा सूखा होता है वो भी सॉफ्ट हो जाती है, बिल्कुल बाजार जैसी खाने में लगती है। तो इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे दो कप, सॉरी दो चम्मच milk powder. अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप ना डालें। और milk powder डालने के बाद इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिल्क, milk powder डालने से क्या होता है, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। milk powder का एकदम बिल्कुल मावा जैसा टेस्ट आता है। ऐसा लगता है कि हमने बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तरीके से बनाया है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और देख सकते हैं बैटर की जो कंसिस्टेंसी है सब एक जगह इकट्ठा हो रही है। तो बस ऐसी कंसिस्टेंसी का ही हमें बनाना है और थोड़ी चिपचिपी रही तो उसे आप पका लें। तो बस पक चुकी है, गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे हम गर्मा गर्म एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए अच्छी तरीके से ये पक गई है। तो एक प्लेट ले लेंगे। आप चाहे तो बटर पेपर या कोई एक्स्ट्रा पेपर भी ले सकते हैं। बस उसके ऊपर थोड़ी घी ज़रूर लगा लें। घी लगाने से क्या होता है कि वो जब आप उसे पेपर को हटाएंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और बड़ी इजीली पेपर हट जाएगी। तो मैं आधी चम्मच के करीब मैंने घी डालकर इसे अच्छी तरीके से चारों साइड से फैला लेना है और घी को मैंने फैला लिया है। तो अब हम ये स्टफिंग डालेंगे जो हमने बनाकर रखी थी। तो इस तरीके से डालने के बाद इसे हम फैला लेंगे। तो आपको जिस शेप में फैलाना है, यानी गोल फैलाना है तो गोल फैला लें, चौकोर फैलाना है तो चौकोर फैला लें। तो बस इसी तरीके से, और ज़्यादा पतला भी हमें नहीं फैलाना है, हल्का मोटा ही रखना है। जैसे milk केक टाइप का रहता है ना, बिल्कुल ऐसा टेस्ट आता है इसमें। तो ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आप लोगों की कैसी बनी। और थोड़ा सा एक चम्मच के उल्टी साइड हम घी लगाकर इसे चिकना कर लेंगे। जो ये दरारें दिख रही है वो थोड़ी सही दिखे। और देख सकते हैं, मैं चकोर शेप बर्फ़ी डिज़ाइन बनाऊंगी तो मैं चकोर शेप दे रही हूँ इसे। तो चारों साइड से इसी तरीके से दबाते हुए हम चकोर शेप दे देंगे। तो ये देखिए, अच्छी तरीके से इसे सेट कर लेना है। और ये देखिए, चारों साइड से अच्छी तरीके से मैंने इसे चिकना कर लिया है। और कलर भी देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छा तरीके से खिल कर इसका कलर आया है। तो बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इसको अभी हम रूम टेम्परेचर पे ही, क्योंकि अभी गर्म है तो रूम टेम्परेचर पे ही पहले इसे हम ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे फ्रिज में आधे घंटे के लिए रखेंगे। फ्रीज़र में नहीं रखना है तो जम जाएगा, फ्रीज़र में रखना है। तो बस आधे घंटे के बाद इसे निकाल लेंगे और देख सकते हैं अच्छी तरीके से ये सेट भी हो गई है। तो चलिए इसका पेपर हटा लेते हैं, फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देख सकते हैं। तो चलिए, घी लगाने से पेपर बहुत ही आसानी से हट जाती है, इसलिए आप इसका पेपर बड़ी आसानी से हटा सकते हैं। तो इस तरीके से हटा लें और थोड़ा बहुत पेपर बच भी जाए तो उससे भी आप हटा लें, नहीं तो क्या होगा, मुंह में पेपर आएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो बस पेपर को मैंने हटा ली है और इसे पलट कर मैंने सीधा कर लिया है। और आपको जितना मोटा या पतला काटना है, जिस तरीके का काटना है, जिस शेप में काटना है, आप काट सक काट सकते हैं, सॉरी काट सकते हैं। मैं तो नॉर्मल काटूंगी चकोर शेप में, तो मैं ऐसे ही लंबी लंबी पहले कट लगा लूँगी डेढ़ इंच के करीब में, और दोनों साइड से ऐसे ही लंबी लंबी कट कर लूँगी। और देख सकते हैं इस तरीके से मैंने कट लगा कर तैयार कर लिया है। तो है ना, बहुत ही इजी बनाना। तो चलिए मैं इसे एक निकाल कर भी दिखाती हूँ। और ये देखिए, जैसे हम लोग milk केक बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है। बस ये गुड़ से बना हुआ है और गुड़ से बना हुआ मिठाई और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है और नारियल का है तो वो ज़्यादा टेस्टी लगती ही है, नारियल के लड्डू हो या बर्फ़ी हो। तो अगर आपको पसंद है नारियल की मिठाई तो आप लोग एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरह मेरे वीडियो पर बने रहिएगा। तो इसी तरीके से मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और देख सकते हैं एक एक पीस कितना परफेक्ट है, बिल्कुल सॉफ्ट। तो ख़ास बात मैं बताना चाहूँगी कि ये लड्डू बनाने के बाद बिल्कुल भी रूम टेम्परेचर पे नहीं रखें, क्योंकि हमने गुड़ से बनाई है। तो गुड़ से बना हुआ चीज़ क्या, क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है तो गुड़ मेल्ट हो जाएगी और ये पिघल भी सकते, इसलिए आप इसे फ्रीज में ही रखें स्टॉक करके, और जब मन करे आप इसे निकाल कर खाएं।